So guys हमारा चहीता ब्रैंड यानी Nokia पिछले कुछ टाइम से कई सारे X-series लाँच कर रहा है और इन्होंने कई सारे earbuds और earphones को भी लाँच किया है and previously मैंने इस earbuds का भी review किया था लेकिन Nokia ने एक new earbuds को इंडिया में लाँच कर दे है जो कि आते 2000 रुपिस के price में है और इसका नाम है Nokia Go Earbuds Plus और इसे में पिछले कुछ टाइम से यूज कर रहा हूँ और कई सारे चीज़े मैंने आप एक्स्पिरिंस की है और इस वीडियो में करने चाहरे उसका full review और आप से भी को बताऊँगा कि Earbuds कैसा है क्या-क्या features आपको इस Earbuds में देखने मिलते है इसकी sound quality कैसी है और ओर इस वीडियो को इस वीडियो में डीटेल में बताना है तो make sure वीडियो को एंड तक देखना साथ में इस वीडियो को लाइक कर देना बाकि जैसे आप box को open करेंगे तो सबस्ब्ले आपको हाँ पर main earbuds देखने मिल जाता है बाकि इसके लिए बाक्स गंदर आपको user manual guides देखने मिल जाता है जो की काफी मोटा और काफी बड़ा है साथ में आपको हाँ पर type-c वाला charging cable देखने मिल जाएगा और कुछ extra ear cups देखने मिल जाते है अलगलग sizes के बाकि यह रहा main ear buds मेरे हाथों में और सबस्ब्ले अगर बात को उसके design and build quality को लेके तो first of all दो colors आपको हाँ पर देखने मिल जाएंगे एक है black और एक है white और जो मेरे पसे हाँ पर color है वो है black वाला अगर बात को नो way the quality की तो प्लास्टिक की बिल microwaving टी आपको Daug जाती है एक oval सा shape आपकोँain पर देखने मिल जाता है जो कि दिखने में काफी आछा लगता है बॉक्स लिजजाइन सभी दिखाई देता है और जो material है वह आपकोँए box शे से का इस दिखाई इससे में आपको तच कंट्रोल देखने मिलता है लेकिन जो आपको एस साइड में नहीं जाए यानि दोनों यह वह चोड़ा सा कटाओर देखने मिलेगा वह इसका टच एरिया है जहां पर आप इसे टच करके यूज कर सकते हैं बहुत सारे पर आप देखने मिल जाते हैं तो ये accidentally touch नहीं होता है यानि मेरे साथ ऐसा बहुत बार होता है कि जब भी मैं earbuds को use कर रहा हूँ और लेटा हूँ, one side अगर लेट जाता हूँ तो ये accidentally touch हो जाता है play and pause automatically होने लगता है लेकिन इस वाले में ऐसा case नहीं है ये मुझे याँ पर काफी साइश से लगी बाकि earbuds के back side में आपको LED indication देखने मिल जाता है कि ये on हुआ है या फिर नहीं और कुछ इस तरह के आपको पर overall इसका design and build quality देखने मिल जाता है और वहीं पर जो earbuds की build quality है वो मुझे याँ पर decent से लगी बाकि overall इसका design and build quality वो आपको पर price के सबसे अच्छा देखने मिल जाता है और वहीं पर अगर बाक ट्लू कानों में इनकी fitting की दोया कानों में काफी इससे fit हो जाते हैं काफी अच्छी काशी fitting आप कहाँ पर देखने मिल जाती है दोनों earbirds की और आप चाहे walking करें, running करें, यह easily गिरते नहीं, यह easily निकलते नहीं है, काफी अच्छी काशी fitting आप कहाँ पर देखने मिल जाएगी इन earbirds की, और अगर आप confused है कि क्या earbirds में mono mode का support है या पर नहीं, यानि आप single earbirds को use कर सकते हैं और single earbirds को case में रख सकते हैं, तो yes आपको यह आपको यह आपर देखने मिल जाता है, आप यह easily एक earbirds को use कर सकते हैं, और दूसरे को case में रख सकते हैं, और बहुत सारे लोगों question यह भी होता है कि क्या earbirds की mic quality है वो अच्छी है आपर नहीं, तो yes मैं नहीं आपर call लिया था और calling का पर अच्छी हो जा रहते हैं इंडूर में, even outdoor में अगर आप जाते हैं, तो calling अच्छी कासी हो जाती है, लेकिन जो mic की quality वह आपको आपको आपक वगरा देखने मिल जाएगा, बाकि इसके लिए as such कोई problem नहीं होता है, calling के लिए calling अच्छी हो जाती है, बाकि इन earbirds में आपको IPX4 की rating देखने मिल जाते हैं, यह dust and waterization के साफ में आते हैं, और अगर आप जानना चाहरे कि क्या है इन्हें पहन के हम gaming कर सकते हैं या पिर नह अगर आप normal gaming करना चाहते हैं, और normal कोई game वगरा खेलेंगे, तो वो easily यहाँ पे हो जाएगा, आपकोंपे audio कोई भी दिक्कत नहीं होगा, लेकिन अगर आप multiplayer game खेलते हैं, जैसे कि COD, BGM, यह सारे games खेलेंगे, तो वहाँ पे आपको delay feel होगा, और उनके लिए मैं आप सभी कोई यह earbuds तरीके mind नहीं करूँगा, लेकिन अगर आपको sound quality काफी अच्छी चाहिए, दिन यह वाले earbuds आप से भी क्लिए है, तो first of all, in earbuds में आपको Bluetooth 5.0 support देखने मिल जाता है, 13mm का tripod से भी मिल जाता है, तो जो connectivity वो भी अच्छी है, और साथ में 13mm का tripod से है, तो इसके वैस ब अगरा feel नहीं होता है, बाकि अगर आपको clarity को लेकि तो clarity भी अच्छी देखने मिल जाती है, अगर आप किसी भी type की songs को सुनेंगे, तो काफी clearly वो आपको सुनाई दे जाता है, किसी भी दरगा distortion या ऐसा नहीं लगता कि bass ने clarity को overcome कर लिया है, clarity आपको पर अच्छी देखने काफी punch है और काफी अच्छा सा base आपको आपको देखने मिल जाएगा, और अगर आप उन में से जिनिम बेस काफी ज़्यादा पसने है, यह बट साबसे भी काफी ज़्यादा पसन आने वाला है, और अगर आपको 2000 रुपीस में एक अच्छी sound quality वाले यह बट सी है, जिसे आ अगर आप इने वन चार्ट में continuously यूज़ करेंगे, तो कहीं न कहीं आपको चार्ट से 5 घंट के बेटेले आप देखने मिल जागा इनके यह बट में, और अगर आप इसे case के साथ में यूज़ करेंगे, तो दो बार आप इसे और चार्ज कर पाएंगे, या नहीं कहीं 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 करेंगे, तो फिस की साथ में बदा करेंगे, और इसे की साथ मेंने नख्या के इस वाले यह बट करेंगे, और इसे कसारा ईंका रिपाएंग है निक कहीं बहुत बहुत इसे कना अगर आ हां दो कि क्लिक कूलिए, तो aber i वीडियो से में आप सोभी को बिलते रहे और मैं मिलता हूँ इस एक और नए वीडियो में तब तक लिए बाँ बाई